TRP Scam यानी कि टेलीविजन रेटिंग चोरी का खेल अब सबके सामने आ गया है। मुंबई पुलिस ने, आप जानते हैं, चार्जशीट में Arnab Goswami जो कि Republic TV के एडिटर इन चीफ हैं और साथ में पार्थो दास गुप्ता जो कि बार्क यानी ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल, जो कि सारे चैनलों की TRP कलेक्ट करके छापती है, कहती है कि ये चैनल नंबर वन है, ये चैनल नंबर टू है, इन दोनों में साठगांठ की सच, पूरी सच्चाई अब उनके WhatsApp चैट में सामने आ गई है। ये WhatsApp चैट सही है या नहीं ये तो कोर्ट तय करेगा, लेकिन अभी तक Arnab Goswami की तरफ से या पार्थो दास गुप्ता की तरफ से कोई ऐसा बयान नहीं आया है कि ये फेक है। अगर ये WhatsApp चैट साफ है, सही है, तो एक चीज हमारे सामने बिल्कुल साफ है कि पार्थो दास गुप्ता जो कि बार्क के पूर्व सीईओ थे, वो लगातार Arnab Goswami की मदद कर रहे थे, कह रहे थे कि कैसे उनको रेटिंग, उनकी रेटिंग ज़्यादा आ सकती है और दूसरे चैनलों को दबाने की कोशिश कर रहे थे। और ये जो TRP की सांठगांठ, TRP चोरी का जो खेल है, उसमें सिर्फ एक चैनल नहीं है, बहुत सारे चैनल जुड़े हुए हैं। ये बार-बार सामने आता है, लेकिन इस पर सीधा एविडेंस अभी तक नहीं था, अब सामने आ रहा है। ये जो खेल है, इससे पूरा जो न्यूज़ का व्यापार है, पूरा जो न्यूज़ का बिजनेस है, कारोबार है, उस पर असर पड़ता है, क्योंकि पूरा जो न्यूज़ का सिस्टम है, पूरा जो जितने भी चैनल है, वो Godi मीडिया बन जाते हैं और वो नफरत फैलाने का कारोबार शुरू कर देते हैं। इसी नफरत के कारोबार का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। आप लोग Ravish Kumar के बारे में जानते होंगे, आपने उनका शो भी कभी देखा होगा, उनको फॉलो करते होंगे शायद फेसबुक या सोशल मीडिया पर। वो क्या कहते हैं वो वायरल हो जाता है, उन पर बहुत सारे Video बनते हैं, वो हर वक्त चर्चे में रहते हैं। वो ट्विटर पे कभी भी कुछ नहीं कहते, लेकिन ट्विटर पे वो उनका ट्रेंड हो जाता है। Ravish Kumar के साथ अभी कभी भी आप रोड पर निकलेंगे तो आप देखेंगे कि जितने भी आसपास के लोग हैं वो रुक जाते हैं, उनके साथ सेल्फी खींचने की कोशिश करते हैं, उनके, उनका ऑटोग्राफ लेते हैं। वो कहते हैं कि आप एक पत्रकार हैं हमारे देश में वो जो लगातार सवाल उठा रहे हैं, सच का, सच के साथ हैं आप, सच्चाई के साथ हैं आप। और अगर आप देखें Ravish Kumar जब शो करते हैं, एक हफ्ते के बाद जब रेटिंग आता है, मैं जानता हूं क्योंकि मैं उस चैनल का हेड रह चुका हूं, Ravish Kumar की रेटिंग बिल्कुल नीचे होती है। ये ऐसा एक शख्स है, ऐसा एंकर है जिसके शो के बारे में चर्चा बहुत होती है, लोग बातें करते हैं, देखते हैं, कहते हैं कि ये वक्त इस पॉइंट पे Ravish Kumar ने जो कहा बिल्कुल सही कहा, मतलब बहुत डिटेल में देखते हैं, लेकिन उनकी रेटिंग कितनी है? बिल्कुल नीचे। और जिनको लोग जानते तक नहीं है, रोड पर पहचान नहीं पाएंगे, उनकी रेटिंग उनसे ऊपर हो जाती है। जो बिल्कुल झूठ फैलाते हैं उनकी रेटिंग ऊपर हो जाती है। कैसे?
बार बार संदेह था साफ कि ये इसलिए हो रहा है क्योंकि रेटिंग की चोरी हो रही है। हमारे देश के दर्शक ऐसे नहीं हो सकते हैं कि वो सिर्फ एंटरटेनमेंट देखना चाहते, वो सिर्फ हिंदू मुस्लिम देखना चाहते, वो सिर्फ झूठ और नफरत देखना चाहते हैं। ऐसा नहीं हो सकता। हाँ, हो सकता है ऐसी जो प्रोग्रामिंग है वो नंबर वन हो जाए, लेकिन जो सीरियस प्रोग्रामिंग है, जो लोगों के लिए प्रोग्रामिंग है, जो असली न्यूज़ है, वो नंबर फोर होगा, नंबर फाइव पर होगा, वो नंबर दस पे कैसे है? ये रेटिंग चोरी का खेल है। और ये रेटिंग चोरी से हमारे चैनलों पर क्या असर पड़ता है, इसका पहले मैं आपको थोड़ा सा ब्यौरा देता हूं। आप देखिए कि किसी भी चैनल का खर्च होता है कम से कम सत्तर अस्सी सौ करोड़ कम से कम एक साल में खर्चा होता है। अब ज्यादा से ज्यादा पैसा वो क्या करते हैं, उनको एडवर्टाइजिंग से मिलता है। अगर एडवर्टाइजिंग से पैसा नहीं आया तो वो अपना चैनल नहीं चला पाएंगे, चैनल नहीं चला पाएंगे, वो पत्रकारों को पैसा नहीं दे पाएंगे, कैमरा पर्सन को पैसा नहीं दे पाएंगे, अब देखिए एंकर को पैसा नहीं दे पाएंगे, स्टूडियो नहीं चला पाएंगे। जो न्यूज़ गैदरिंग यानी कि खबर लाने के लिए अगर कहीं गांव में आपको जाना पड़े या किसी दूसरे शहर में जाना पड़े तो वहां के आने जाने का खर्चा, खाने पीने का खर्चा, रहने का खर्चा, ये भी वो नहीं उठा पाएंगे। इसको कहते हैं न्यूज़ गैदरिंग या प्रोडक्शन कॉस्ट, वो नहीं उठा पाएंगे। और दूसरा एक और खर्चा बहुत बड़ा है जो आप लोगों को जानना जरूरी है, वो है डिस्ट्रीब्यूशन। आपके टीवी सेट तक पहुंचने के लिए, चाहे वो केबल हो, डीटीएच हो, सारे चैनल को पैसा देना पड़ता है। चाहे वो फ्री डिश पर आप हो, जो दूरदर्शन का है, दूरदर्शन को भी पैसा देना पड़ता है चैनल को। तो ये सारे जितने खर्चे हैं, इनको अगर चलाना हो, क्योंकि हम आप तो पैसे देंगे नहीं, है ना, हम सब्सक्रिप्शन देंगे नहीं जितना खर्चा है, तो फिर एडवर्टाइजिंग पर डिपेंड करना पड़ता है। और एडवर्टाइजर क्या देखता है? एडवर्टाइजर देखता है रेटिंग। वो देखता है कि इस चैनल के रेटिंग ज़्यादा है, इसका मतलब यहाँ इस यहाँ पे मैं अपना ऐड डालूंगा तो ज़्यादा लोग देखेंगे, ज़्यादा लोग देखेंगे तो जो जिस चीज़ का ऐड है वो, चाहे वो बिस्किट हो या गाड़ी, ज़्यादा लोग खरीदेंगे क्योंकि उनको पता चलेगा कि ये चीज़ है। इसलिए एडवर्टाइजर ज़्यादा रेटिंग वाले चैनल को पैसे देते हैं। और अगर इस रेटिंग के खेल में आप स्कैम करें, इसको घुमा दे, जो नीचे है उसको ऊपर कर दे, जो ऊपर है उसको नीचे कर दे, तो क्या होगा? जो प्रोग्रामिंग में रेटिंग आप दिखा रहे हैं उसी प्रोग्रामिंग में के पीछे पैसा आएगा, और जो प्रोग्रामिंग का आपने रेटिंग दबा दिया उस रेट प्रोग्रामिंग का पैसा कम आएगा। अगर Ravish Kumar का बार्क ने जानबूझकर गेम करके रेटिंग दबा दिया तो क्या होगा? Ravish Kumar जिस तरह की पत्रकारिता करते हैं वैसी पत्रकारिता कोई करने नहीं जाएगा, क्योंकि उन लोगों को लगेगा कि ऐसे देखने वाला कोई नहीं है, हम इसको करेंगे तो आ, क्या होगा, हमें ऐड नहीं मिलेगा। स्टूडियो में बैठ के जो एंकरिंग टाइप की प्रोग्रामिंग होती है, जैसे Arnab Goswami करते हैं, लोगों को लड़ाना, चिल्लाना, हिंदू मुस्लिम पाकिस्तान, और लोगों को कहना कि ये टुकड़े टुकड़े गैंग, ये एंटी नेशनल, ये सब चीजें जो हैं, इसी के लिए अगर रेटिंग दिखाया जाए बहुत ज्यादा है तो क्या लगेगा सभी को, सभी चैनल को लगेगा कि देखिए ये चैनल अच्छा कर रहा है, ऐसा ही हम भी करेंगे। तो पूरा जो मार्केट है, पूरा का मार्क, पूरा मार्केट क्या होगा, बिल्कुल बिजनेस के कारण, और कोई कारण से नहीं, बिल्कुल बिजनेस के कारण वो Godi Media बन जाएगा। और यही हमारे देश में है। अगर हिंदू मुस्लिम का जो खेल है इसका रेटिंग बढ़ा दिया जाए, झूठ मूठ का बढ़ा दिया जाए, तो क्या होगा, सारे चैनल कहेंगे अरे लोग चाहते हैं हिंदू मुस्लिम की लड़ाई वाली शो दिखाए, तो हिंदू मुस्लिम की लड़ाई वाली शो दिखाई जाएगी। अगर दिखाए, अगर बताया जाए कि जो किसान है वो जब सवाल उठाते हैं तो किसानों के सवाल को बताया जाए कि ये लोग खालिस्तानी हैं, देशद्रोही हैं और या बहुत बड़े आड़तीय हैं, ये तो अमीर किसान हैं, इनको कुछ नहीं देना चाहिए, ऐसे शो का अगर रेटिंग बढ़ा दिया जाए तो क्या होगा, सभी चैनल सोचेंगे कि ऐसे ही हमें भी करना चाहिए, किसान विरोधी प्रोग्रामिंग हमें भी करना चाहिए क्योंकि इसी का रेटिंग आएगा। हम अगर किसान आंदोलन को दिखाएं जैसे Ravish Kumar दिखा रहे हैं तो क्या होगा, वो गिर, हमारी रेटिंग गिर जाएगी, और रेटिंग गिर जाएगी तो पैसे नहीं आएंगे, पैसे नहीं आएंगे तो हम चैनल चला नहीं पाएंगे। तो एक तरह से क्या होगा, ये जो पूरा बिजनेस है घूम कर चला जाएगा एक तरफ, सरकार के फेवर में, सब कुछ सरकार के फेवर में, और जो भी विपक्ष है यानी कि ऑपोजिशन है उसके विरोध में। एक क्रिस्टोफ जैफ्रेलो बोल के जो फ्रांसीसी पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, और वो उन्होंने सारा डी जितने भी रिपब्लिक भारत में मई 2017 से अप्रैल 2019 तक यानी 2020 तक यानी तीन साल का जितने भी डिबेट हुए हैं, शोज हुए हैं, उसका एक विश्लेषण किया है। और उसमें उन्होंने निकाला है कि अगर रिपब्लिक चैनल टीवी ने, Arnab Goswami ने एक बीजेपी के खिलाफ डिबेट किया हो, बीजेपी से सवाल करने वाला डिबेट किया हो, तो 12 ऐसे डिबेट हैं जो ऑपोजिशन यानी विपक्ष के खिलाफ है, और चार ऐसे डिबेट हैं जो बीजेपी के फेवर में है। यानी अगर हम रेशियो देखें तो एक बीजेपी विरोधी या बीजेपी से सवाल करने वाले डिबेट के जगह अगर किया है तो 16 ऐसे डिबेट हैं जो बीजेपी के फेवर में है, प्रो बीजेपी है, नहीं तो एंटी ऑपोजिशन है। अब आप देखिए, ऐसे चीज का रेटिंग अगर दिखाया जाए कि बहुत अच्छा है तो क्या होगा, सभी चैनल सोचेंगे भैया यही करो क्योंकि इसी से रेटिंग आएगी। और इसी तरीके से पूरा जो पूरा माहौल है वो एक तरफ हट गया। जो दर्शक है वो सिर्फ एक ही तरह की प्रोग्रामिंग देखने लगे। हम सम, एक चीज समझ नहीं पाते कि हम जब कोई भी चीज देखते हैं ना, हमारी ट्रेनिंग हो जाती है उस चीज को देखने की। जैसे मैं अपनी बात कहूं तो मैं आ, मेरे YouTube पर होम पेज पर, आप भी YouTube देखते होंगे, कुत्तों के Video आने लगे, छोटे पपीज के Video आने लगे, तो मुझे मैं वो देखने लगा, एक के बाद एक पपी के Video में देखने लगा, मैंने सब्सक्राइब भी कर दिए, अब वो और भी आने लगे।
अब क्या होता है कि बीच बीच में मैं पपीज के Video या कुत्तों के Video सर्च करके भी ढूंढ कर भी मैं देख लेता हूं और मैं सब्सक्राइब कर लेता हूं इस चैनल का। मैं इससे पहले कभी भी ऐसे Video नहीं देखता था। यूट्यूब ने मुझे ट्रेन कर दिया कि यही Video अच्छा है, यही आप देखिए, और वही मैं देख रहा हूं। लगातार ऐसे ही Video मैं देखते जा रहा हूं, यानी कि मेरी ट्रेनिंग वैसी हो गई। और जैसे मेरी ऐसी ट्रेनिंग हो गई, मेरे बच्चे मुझे बार बार कहते हैं कि एक कुत्ता ला दो, कुत्ता ला दो, और मैं कहता हूँ कि नहीं भैया, तुम लोग तो देखभाल नहीं करोगे, मुझे ही करना पड़ेगा। अब मैं सोचता हूँ अरे कुत्ते इतने अच्छे, ला दो। तो मेरी ट्रेनिंग जो हो गई ना, उसमें मेरा जो पूरा मेंटल मेकअप है उसको भी ये Video बदल रहे हैं। तो आप देखिए, जब Godi Media हर चीज में कहता है ऑपोजिशन गद्दार है, मोदी जी महान हैं, ये सरकार बहुत अच्छा कर रही है, कोई भी जो सवाल करता है वो भारत के खिलाफ है, टुकड़े टुकड़े गैंग है, पूरी मीडिया जब वही करती है क्योंकि उनको लगता है इसी से रेटिंग आएगा, तो दर्शक भी सोचता है, ट्रेन हो जाता है दर्शक कि हाँ यही सच है, और फिर वो ढूंढता है कि टुकड़े टुकड़े गैंग पर और भी ढूंढो, टुकड़े टुकड़े गैंग पर उसको और भी देखना पसंद हो जाता है, क्योंकि ट्रेनिंग उनकी ऐसी हो जाती है। और इसका सिर्फ बिजनेस का इंपैक्ट नहीं है, राजनीतिक इंपैक्ट है, बहुत बड़ा राजनीतिक इंपैक्ट है जो हम लोग समझ नहीं पाते हैं। जो एक तरीके का न्यूज है उसी को हम सच मान लेते हैं, कभी-कभी झूठ है उसी को हम सच मान लेते हैं, जो कि बहुत केस में हमने देखा है हुआ है। तो इसीलिए ये जो TRP का गेम है वो एक तरीके से नफरत फैलाने का जो पूरा कारोबार है उसी को उजागर करता है। TRP Scam इसीलिए हमारे देश की लोकतंत्र के लिए बहुत बड़ा खतरा है। और अगर आप इसको ना समझ के अपना टीवी ऐसे जो चैनल है उसको बंद ना करेंगे तो आप इसको और भी बढ़ावा देंगे, ये आप याद रखिए। हमारे चैनल को देखते रहिए, NewsClick को देखते रहिए, हमारे शोज को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जरूर बेल आइकॉन दबाइए नीचे, ताकि आपको पता चले कि कब हमारा नया शो आया है।